नमस्कार दोस्तों, मैं आपका होस्ट एंड दोस्त आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं और एक नई वीडियो में। माय डियर फ्रेंड्स, क्या आप भी अपने पैन कार्ड, आधार कार्ड पर इंस्टेंटली loan लेना चाहते हैं? गाइज, मैं आपको एक ऐसी ही एप्लीकेशन के बारे में संपूर्ण जानकारी देने वाला हूं जो कि अभी आपको करंट में आपके पैन कार्ड, आधार कार्ड पर इंस्टेंटली आपको loan प्रोवाइड कराएगी। गाइज, इस वीडियो को आप कंप्लीट देखिएगा। मैं आपको इस वीडियो में सारी जानकारी दूंगा, क्या एप्लीकेशन की अच्छी बातें हैं, क्या एप्लीकेशन की बुरी बातें हैं। मैं आपको डिटेल में सारी बातें विस्तारपूर्वक समझा दूंगा। गाइस, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बात स्पष्ट रूप से क्लियर कर देता हूं। देखिए, ना मैं कोई फाइनेंशियल एडवाइज़र हूं, ना मैं कोई फाइनेंस का गुरु हूं और ना मैं कोई लीगल एडवाइज़र हूं। मैं आपको अपनी वीडियोस के माध्यम से प्रॉपर तरीके से बता देता हूं क्या एप्लीकेशन की अच्छी बातें हैं, क्या एप्लीकेशन की बुरी बातें हैं। अब ये डिसीजन आपका होता है कि आपके लिए बेहतर हैं या नहीं है। जो ऑलरेडी हमारे चैनल को फॉलो करते होंगे उनको तो अच्छे तरीके से इसके बारे में पता होगा। गाइज, यदि आप ऐसे ही जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं फाइनेंसिंग से रिलेटेड, एनबीएफसी से रिलेटेड, बैंकिंग से रिलेटेड, तो देखिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद में बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। उससे क्या होगा, कोई भी हमारी वीडियो आएगी उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। और गाइज, यदि आप ऑनलाइन अर्निंग से रिलेटेड जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, मल्टी लेवल मार्केटिंग से रिलेटेड जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, गाइज हमारा एक दूसरा चैनल और है राहुल निमेश के नाम से, आप YouTube में सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। आप उसे भी जा करके सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आपको लगता है कि आपके मतलब काम का कंटेंट वहां पर उपलब्ध है। आप 100% जाइएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड करा दूंगा। तो चलिए अब लेकर के चलते हैं हम आपको एप्लीकेशन के ऊपर। देखिए गाइज, मैंने प्ले स्टोर यहाँ पर ओपन कर लिया है। देखिए अब अगर एप्लीकेशन के आप रेटिंग की बात करेंगे कि इसको कितनी रेटिंग मिली हुई है, यहाँ पे आप देखेंगे 4.2 की इसको रेटिंग मिली हुई है। आप वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। अगर आप वीडियो कहीं से स्किप करते हैं तो एक तो आपको आधी अधूरी जानकारी मिलेगी और आपको मे बी प्रॉपर loan नहीं मिल पाए। ठीक है गाइज, तो गाइज देखिए 4.2 की यहाँ पर इसको रेटिंग मिली हुई है। अब गाइज इसके अगर आप रिव्यू की बात करेंगे, देखिए यहाँ पर पहले व्यक्ति ने इसके बारे में ठीक-ठाक नहीं कहा है, लेकिन अच्छी बात यह है एप्लीकेशन ने इंस्टेंटली व्यक्ति को रिप्लाई किया है, जो कि बहुत बढ़िया बात है। ठीक है गाइज, यहाँ पर मुझे काफ़ी अच्छा लगा कि व्यक्ति ने अपना कंसर्न लिखा तो एप्लीकेशन ने रिप्लाई कर दिया। ये होता है कि एक जेन्युइन काम करने वाले लोगों का तरीका, समझे ना। जो व्यक्ति जेन्युइन काम करते हैं, जो अच्छे तरीके से काम करते हैं, वो अपने कस्टमर की इज्जत को समझते हैं, वो इंस्टेंटली रिप्लाई करते हैं। ठीक है, अब गाइज दूसरे रिव्यू की बात कर लेते हैं। यहाँ पर हम देखिए दूसरे रिव्यू के बारे में बात करें तो यहाँ पर काफ़ी ठीक ठाक कहा है, कोई इशू नहीं है, उन्होंने यहाँ पर स्पष्ट रूप से बताया है। ठीक है, तो गाइज मैंने प्रॉपर रिव्यू तो इसके स्टडी नहीं किए हैं और आप यहाँ पर जा करके स्टडी कर लीजिएगा। आपको यहाँ पर सी ऑल का ऑप्शन नज़र आ रहा होगा, क्योंकि देखिए अगर मैं प्रॉपर रिव्यू को पढ़ने जाऊँगा, एक एक रिव्यू के बारे में बताऊँगा तो वीडियो इतना बड़ा हो जाएगा, मतलब आप फिर मतलब प्रॉपर तरीके से बात को समझ भी नहीं पाएंगे, ठीक है। इसीलिए वीडियो ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। आप खुद यहाँ पर जाइएगा सी ऑल पर, आप जो आपको लगे क्रिटिकल रिव्यूज़ में आप पढ़ लीजिएगा और आप अपने अच्छे तरीके से समझ लीजिएगा कि आखिर क्या बेहतर है क्या नहीं है। और बाकी मैं आपको इसमें डिटेल दिए देता हूँ। अब बात करते हैं इसके अबाउट सेक्शन के बारे में, आखिर ये अपने अबाउट सेक्शन में क्या सारी चीज़ें कहती हैं, और मैं आपको आगे सारी डिटेल इसकी दूंगा, डोंट वरी। देखिए इसने अपने अबाउट सेक्शन में साफ-साफ कहा है ये जो एप्लीकेशन है आपको जो loan प्रदान कराएगी, कितना प्रदान कराएगी, मैक्सिमम ये जो एप्लीकेशन आपको loan देगी यहाँ पर बताया हुआ है 2 लाख रुपए, ठीक है। मिनिमम का तो हम कह नहीं सकते, बट मैक्सिमम 2 लाख रुपए देगी। मिनिमम जो मेरे सब्सक्राइबर ने मुझे बताया, जिसने मेरे को डिटेल भेजी, रमन ने, रमन ने मुझे बताया कि उसने इससे loan लिया था तो उसको दस हज़ार रुपये का loan मिला हुआ था, ठीक है। लेकिन इसने यहाँ पर मेंशन किया हुआ है कि आपको अधिकतम 2 लाख रुपए तक का loan प्रदान कराएगी। देखिए अगर आप यहाँ पर अबाउट सेक्शन पे यहाँ नीचे देख पा रहे होंगे तो इस एप्लीकेशन की मुझे क्या-क्या चीज़ें ठीक नहीं लगी। देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल इसका जो इंटरेस्ट रेट है वो बहुत ज़्यादा है, आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे। समय दिखा रखा है इसने 10 महीने से लेकर के 36 महीने तक। इसमें बहुत हद तक सत्यता भी हो सकती है और बहुत हद तक सत्यता भी नहीं हो सकती है। अगर प्रोसेसिंग फ़ी वगैरह की बात करें तो प्रोसेसिंग फ़ी भी इसमें थोड़ा ज़्यादा लगती है, ठीक है। और अगर इंटरेस्ट की बात करेंगे तो देखिए इंटरेस्ट रेट भी मतलब थोड़ा ज़्यादा ही है, कम तो है नहीं, थोड़ा ज़्यादा क्या बहुत ही ज़्यादा है मेरे हिसाब से तो। क्योंकि देखिए एक व्यक्ति ने YouTube पर इसके बारे में वीडियो बना करके बताई थी कि ये कम इंटरेस्ट पर loan दे रही है। देखिए मैं आपको बता दूं ये कम इंटरेस्ट पर loan नहीं दे रही है, यहाँ पे आप देख लीजिएगा इंटरेस्ट मुझे तो ज़्यादा लग रहा है और बाकी आप लोगों को जैसा उचित लगे आप अपने स्तर से देख लीजिएगा। गाइज ये क्रेडिट लाइन वगैरह ही प्रोवाइड कराती है और instant personal loan भी प्रोवाइड कराती है। देखिए इसने एग्जाम्पल्स दे दे करके भी सारी चीज़ें समझाई हुई हैं, आप इनके एग्जाम्पल्स को भी अच्छे तरीके से देख लीजिएगा। अगर आपको लगता है कि उचित है आपके लिए तो आप डेफिनेटली अप्लाई करें, क्योंकि इसने बताया हुआ है ये एक आरबीआई ऑथराइज्ड एप्लीकेशन है। और गाइज इस व्यक्ति, इस एप्लीकेशन पे वही व्यक्ति अप्लाई कर सकता है जिसके पास में एक अर्निंग का स्रोत हो, समझ रहे हैं ना। मैक्सिमम आपकी जो अर्निंग आनी चाहिए बस ये है, ठीक है। मिनिमम अर्निंग कितनी आनी चाहिए एलिजिबिलिटी में इसने साफ बताया है क्लियरिटी से कि भैया नौ हज़ार रुपये आपके खाते में आने चाहिए, तभी जा कर के आप इस एप्लीकेशन का प्रयोग कर सकते हैं, अदरवाइज़ आपको कोई भी loan नहीं मिलेगा। तो ये बात आप ध्यान रखिएगा, ये salaried के लिए है, ठीक है। अब गाइज बहुत सारे लोगों के मन में यह आ रहा होगा कि भाई इसकी अच्छी बात क्या है। देखिए अच्छी बात तो ये है कि भैया आपको पैन कार्ड, आधार कार्ड और बैंक स्टेटमेंट, अगर आप अच्छे खासे सैलरी वगैरह लेते हैं तो आपको इंस्टेंटली loan प्रदान करा देगी। और रिव्यूज़ के आधार पर अगर प्ले स्टोर के आधार पर कहा जाए एप्लीकेशन ठीक ठाक है, मुझे कोई दिक्कत इसमें नज़र नहीं आई और मेरे पोर्टल पर किसी प्रकार की इसकी कोई शिकायत भी नहीं है, मैं आपको क्लियरली बता दूं। अगर आप इससे छोटा loan लेना चाहते हैं तो मेरे हिसाब से कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बट फिर भी मैं आपको यही कहूँगा, अगर आप मेरा पर्सनल, मेरा व्यक्तिगत मामला पूछते हैं तो मैं यही सजेशन करूंगा कि भैया आप इन एप्लीकेशन पे ना जा करके अपने किसी यार दोस्त भाई प्यारे से loan ले लें, वो ज़्यादा बेटर होगा। क्योंकि देखिए, एक तो इनका loan जो है वो काफ़ी महंगा पड़ता है, दिक्कत तो ये है। और दूसरी बात, अगर व्यक्ति कोई इनसे loan ले लेता है, मैं इस स्पेसिफिक एक एप्लीकेशन की बात नहीं कर रहा हूँ, किसी भी एप्लीकेशन पे व्यक्ति अगर loan लेता है, देखिए उसके डेटा की सुरक्षा की गारंटी नहीं होती है। मैं आपको बता दूँ, उसके साथ में अगर व्यक्ति एक या दो दिन लेट हो जाए तो उसके साथ में उत्पीड़न भी होता है। जैसा कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, इस एप्लीकेशन के मेरे पास में कोई भी कंप्लेंट नहीं है। अगर आपको लगता है कि इस एप्लीकेशन के द्वारा इस प्रकार की हरकत की जाती है कॉन्टैक्ट लिस्ट वगैरह में कॉल करके, तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। बाकी देखिए, आरबीआई रजिस्टर्ड फॉर्म है, इस तरह की हरकत बिल्कुल नहीं करेगी, ये मेरे को लगता है। आपको क्या लगता है आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और गाइज़, आप अपनी अर्निंग पर फोकस करें, आप ऐसी एप्लीकेशंस पर अप्लाई ही ना करें तो ज़्यादा बेहतर होगा। देखिए, अगर आप छोटी-छोटी समस्याओं के लिए कभी उस एप्लीकेशन से loan लेंगे, कभी उस एप्लीकेशन से loan लेंगे, तो देखिए दोस्तों काफ़ी ज़्यादा आपको दिक्कत आ सकती है। इसीलिए दोस्त आप अपनी अर्निंग पर फोकस करें और ज़्यादा बेहतर होगा। और अपनी जो अर्निंग है उसमें से जितना भी आप लोग अर्न कर रहे हैं, मैं आपको कहूँगा कि आप उसमें से टेन परसेंट की बचत कीजिए और उसे किसी ऐसी जगह पर इन्वेस्ट कीजिए जो आप उसका अच्छे तरीके से आने वाले वक्त में यूज़ कर सकें और जहाँ से आपको अर्निंग मिल सके, आपको काफ़ी इसमें लाभ मिलेगा। तो गाइज़, अब मैं आपको इसका नाम वगैरह ही बता देता हूँ। देखिए, इसमें इंटरेस्ट रेट दिखा रखा है ना, ये थर्टी सिक्स परसेंट तक मतलब बताया हुआ है यहाँ पर, ठीक है। और गाइज़ मैं आपको एक बात बता देता हूँ, ये आपको क्रेडिट लाइन वगैरह भी प्रोवाइड कराती है, ठीक है। समय भी यहाँ पे दिखा रखा है दस महीने से लेकर के छत्तीस महीने तक। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में आप मुझे जरूर बताएं। अगर गाइज आप इसके नाम की बात करेंगे यहाँ पर, तो देखिए इसका नाम है, यहाँ पर मैं आपको स्पष्ट रूप से दिखा देता हूँ, इसका नाम है instant personal loan credit line loan app flexi salary, ठीक है। आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। इसके डाउनलोडर की अगर आप बात करेंगे, वन मिलियन प्लस इसके डाउनलोडर हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं। और कोई भी एप्लीकेशन आपसे अगर चार्जेस मांगती है तो आप उस पर बिल्कुल भी अप्लाई ना करें। धन्यवाद।